हेलो नमसकार मेरा नाम दल बीरह और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है तहित चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग मैं और आज मैं आप खेती से जोड़ी तक हो जिससे कि हमें कम खर्च वा कम समय में ज्यादा से ज्यादा फसल गी पैदावार प्राप्त हो जिससे कि हमें अच्छ इंकम प्राप्त हो इस वीडियो को अंतक जुरूर देखे तक कि आपको खित्ती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नए ह यहां देशी कपास के किसमे 15 अपरेल से शुरू होती है विजाई अरियाना में मुख्यत कपास के तीन तरह की भी इस किसानों की तरफ से प्रियूब किये जाती है जिसमें नर्मा बिट्टी कोटन तथा देशी कपास सामिल है कपास के सभी विजों की विजाई अपरेल से इस मदद को प्राप्ट करने के लिए राज्य के ऐसे किसानों को मेरी पिसरे मेरा ब्योरा पोर्टल पर रिजिस्ट्रेशन कराओ सकते हैं और 30 मज़ तक रिजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जानकारी के मताबिक किसानों की तरफ से उन्दान के लिए रिजिस्ट्रेशन करवाई जानने के बाद उसका बुद्धिक से तैपान होगा जिसके बाद किसानों को उन्दान असी जारी की जाएगी। गुलाबी सुंडी बनिया समस्या कपास अर्याना में प्रमुक नगदी फसल है जिससे अर्याना के किसान थोड़ी नमकिन वा कमजोर भूम में सबलता पुरुक उगा रही है दान की तुलना में इसमें लागत कम रहती है जबकि बजार में इसका बाउध दान से अधिक करता है ऐसे में किसान कपास की तरफ अधिकास सित हुई है लेकिन वित्य कई वरसों में उत्तर बात में होने वाली कपास की फसल पर गुलाब भी सुंडी लग जा रही है जिसमें कपास की फिसल खराब हो जा रही है जिसको देखते हैं वित्यक कुछ समय से विशे से गुलाब भी सुन डी मनेजमेंट के लिए इसी टेकनोलोजी पनारीने पर जोड दे रहे हैं वहीं इसी भी चरियान कि आज हम बात करते हैं देखते हैं देखते पास की वराइटी के आर 121 की के आर 121 वराइटी सकती वर्दक आईबराट सिट्स प्राइवेट लिम्टेट के दोवारा बनाए गई है इसका पोदा फिलावदार होता है इसमें 22-23 फल दारक सकाए होती है इसके टेंडे का वजन आई से तीन गराम तक होता है सदानता इसमें 3-4 ताडियां होती है इसके पकने के अफ़दे 165 दिन के होती है यह कम किसमा में पकने वाली किसम है अधिक जानकार यह तू आप संपरक्रेश 0-65-2563 सकती वर्दक आईबराट सिट्स प्राइवेट लिम्टेट तिलक वजार ह क्यार 121 बात सकार द्वारे नोटिपाइड किसम है इस अखिल बारतिया नो समनुतिक पास सुदार प्रयोजना प्रक्षनों के अनुसार क्यार 121 ने उत्तरी बारत में AAH-1 की तूलना में अधिक थता रियाना में AAH-1 से अधिक थता C1-CR2 से अधिक थता राजस्तान में र पहले के वस्ता बुक्की में सुदिया परवावी रहती है जो बुक्की को खाती रहती है जिनके और किसान का ध्यानी नहीं जाता है उसमा दिस्तिक पास में पोदो पर फूल दिखाई नहीं देती है ये सुदिया फूलों और फूलों को खाती रहती है बाद में किसान का ध प्रेक्रुआं अन्ताय किसान भाई बरसांत आने या पानी लगाने का इंतिजार नहीं करें। ट्रेसर के पहले जटकाओ के बाद 70 mm ट्रेसर या 500 ग्रम टाकुमी पत्ती एंकड का सप्रे 10 से 15 दिन के अंतराल पर दुराते रहे। पुसर पवस्ता में NPK 1919 के गोल था 50 mm प्लाइनोफिक्स का पत्ती एंकड चिटकाओ अपसे दोराई। जब फल या टिंडे बने आरम हो जाये तो उसमें 1345 की सप्रेव को कम से कम दो बार दोराई। जिससे फलों को अधिक खुराक मिल सके। इससे आपकी पैदावार जादा ह आज हम बात कते देशी कपास की विगानी खेत्ती के बारे में। नंबर 11 फसल की विगानी शिचित था ऐसी छेत्रों में। फंगस के लिए कोपर ओक्सी कलोराइड इतिया दी। फल फुलों के बढ़वार के लिए टोनिक का प्रियोग। नंबर 1 पलैनो फिक्स, नंबर 2 कल्टार, नंबर 17 फसल में खाद का उप्योग, फिर चुनाई, फिर बंडारन, यह मुख्य स्टैप है जो देशी कवास की फसल में उप्योग किया जाते हैं। अब हम बात करते हैं देशी कवास की पुली उग्यानिक खेती के बारे में। नंबर 1 उप्योग कोच में, देशी कवास की बिजाई का उप्योग कोच में अपरेल वा मही में मिनना होता है। बजार में कवास की बहुत सी वराइटिया उप लगद होती है। अपरेल महिने के बिजाई के लिए हमागेति वराइटी वह पंदरा मही के बाद हम तेसी कपास के लिए पचेति वराइटी का ही चुनाओ करते हैं नमबर दो खेत का चुनाओ इसके बाद हम तेसी कपास की बिजाई के लिए हम खेत का चुनाओ करते हैं अगर पहले उस खेट में सर्सों की भी जाय की थी तो सर्सों के फ़नों को रोटावेटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सर्सों के फ़ने अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए पिर आप ऐरो के साहता से एक-डक अच्छी तरह जुटाई कर दे पिर आप लेजर लेवलर के साहता से खेट को सम्नेटर कर दे ताकि खेत किसी चाहया अच्छी तरीक्शे हो जाई अब हम बात करते हैं दिशिक पपास की खेटे के लिए मिट्टे की जांस सबसे पहले अपने खेत की मिट्टे के जांस करवा ले जिससे हमें या पता चल जाता की मिट्टे में किन किन पोसकत्तों की कमी है और खेत की मिट्टे किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टे में कौन कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे गहूं, चना, अरहर, सर्सों, राया, बर्सीन, गना, अलू, मक्का, बाजरा कपास, त्यादी मिट्टे की जांसे में यहा पता चल जाता कि इसका प्याचमान कितना है देस्टी कपास की बिजाई, फासपोर्स वा पुटास बिजाई के समाँ पोरे अगर फासपोर्स बिजाई पर नहीं डाली गही है तो बोक्की पर पोरे बोक्की का मतल्ब फूल आने पर पोरे यहादी नाइट्रोजन बोक्की के समाँ 45-60 दिन पासे नाइट्रोजन फूल निकलते समाँ कतारों में दो नोर डाली अगर गयों के बाद के पास ले रहे तो बुक की कैसिमा डाली जाने वाली नाइट्रोजन विजाई पर पूरी अब हम बात करते हैं पानी की जांसकी अगर आप फ़सल की विजाई के लिए नैरी पानी का इस्तेमाल करते हैं लिए सबी परकार किंपुदों के लिए बहुत अच्छा है और इसमें भिजगॉंकून At All परतिसर तक हो जाता है अगर आप वर्षा के बाद फशल की विजाई करते हैं तो भी इसमें बीज का उंकूंड के समय एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपी में एक जार से कम है और इसमें सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें 20 गांकूर्ण 100% से तक हो जाता है अगर पानी का पीपियों में एक जार से जादा है तो इसमें बीज कम कुर्ण से ही तरिक्के से नहीं हो पाता है इससे हमारा नुक्सान हो जाता है इसलिए पानी की जांच करवाना भी पहुत जुरूरी है कपास की खित्ती के लिए बूमी का चुनाओ कपास की खित्ती के लिए अच्छी जल दारण और जल निकास समतावाली बूमी होनी चाहिए जिन सेत्रों में वर्षा कम होती है वहां इसकी खित्ती अधिक जल दारण वाली समतावाली मत्यार बूमी में की जाती है जहां सिचाई की सुविद्दाइं उपलब दो, वहाँ बलूई वाँ बलूई दौमत मिट्टी में इसकी खेति की जा सकती है, यह अलकी अमलिय हैं यहुं सर्य भूमी में उगाई जा सकती है, इसके लिए उप्यूकत पीयच मान साधे 5.5-6 है, अलांकि इसकी खेति साधे 8. प्याच मान तक वाली भूमी में अच्छी तरह शेक की जा सकती है। कपास की खेत्ते के लिए मोसम वह जलवाईू। यदि प्रियापत सिच्चाई सुविद्धा उपलब्ध हो तो कपास की फचल को मई माय में ही लगा जा सकता है। सिच्चाई की प्रियापत उपलब्धा ना होने पर मानसूंग की उप्योकत वर्षा होती ही कपास की फचल उगा सकते हैं। कपास की उत्म फचल के लिए आदरस जलवाईू का उनाव सकता है। फचल के उगने के लिए कम से कम 16 degree centigrade और अंकुरून के लिए आदरस तामान 32-34 degree centigrade होना होना चीता है। इसके बढ़वार के लिए 21-27 degree centigrade होना चीए। फल लगते समय दिन का तामान 25-30 degree centigrade और राते ठंडी होनी चीए। कपास के लिए कम से कम 50 degree centigrade वर्षागा होना आविश्यक है। 125 cm से अधिक वर्षागा होना कपास के लिए अनिकारक होता है। कपास की उनत के लिए खेट के त्यारी उत्री बात में कपास की खेटी मुक्यत से चाहिया दारित होती है। इन चेतरों में खेट की तियारे के लिए एक से तैयरे कर एक से दू गयरी जुटाई करने चीए, इसके बाद तीन से चार अलकी जुटाई कर पट्टा लगागर बुएए करने चीए, कपास का खेट तियार करते हैं, इस बात का जान रखना चीए हिए कि फूरणत्या सम्तलो ताकि मिट्टे की जल दानवा जल निका समता दोने अच्छी हो यह दिखे तो में कर्पतवार की ज्यादा समस्या ना हो तो बिना जुताई या नियुन्तम जुताई से भी कपास की खित्ती की जा सकती है दिख्षनेवाय मद्यमार में कपास वर्षाधारित काली भूमी में उगाई जाती है इन छेतरों में खित्त त्यार करने के लिए गैरी जुताई मिट्टी पलटने वाले हल्सी रवी फसल की कटाई के बात करने चीए जिसमें पतवार नश्ट हो जाते हो वर्षाजल का संच् काफी होता है बुआई से पहले खित में पाटा लगाते हैं ताकि खित सम्तल हो जाए या फिर आप लेजर लेवलर की साथा से खित को सम्तल कर सकते हो अगर आप गोपर की खात का इस्तिमाल करते हो तो आठ से दस ट्रोली एक अंकट के लिए परियापदत रहती है या कात मि फसलों को इस क्रें में बहा जाता जिस्से की मर्दा के उरुकता सकति बने रही एक सफल उत्पादन के लिए उत्र द्याई प्रमुक कारकों मैं से एक फसल चकर एक मत्तो पूर्ण स्थान रखता है फसल अपनाने का मुख्या देश्या प्राकत तक सहसादनों का उभ्योग की ऑखती है किसी भी खेत में एक निश्चित समय में उसकी मर्दा की उरुकता सकती हूँ बनाये रखने जाने वाली फसलों के करम को फसल चकर करते हैं किस चेतर की भूमी जलवाई यूए इन्हें अत्तावर्ण कारकों के दार पर विविन फसल चकर अपनाया जाते हैं एक अच्छे फसल चकर को अपना करें किसान अपनी भूमी में अधिक से अधिक लाप कमा सकता है फसल चक्करों की संक्यातीन होती है एक वर्षिय फसल चक्कर जैसे मक्का के बाद गये हूँ दो वर्षिय फसल चक्कर जवार बरसीन दान मक्का इसके तरिक्त फसलों के चक्करों के दारपत फसल चक्कर को वर्गिकत किया गया है रविक की फसल में अपनाय जाने वाले फसल चक्र, ख्रेब की फसलों में अपनाय जाने वाले फसल चक्र और जैद की फसलों में अपनाय जाने वाले फसल चक्र फसल चक्र के सिधान्त उतले जडड़े वाली फसलों के बाद गेरी जड़ वाली फसलों को उगाना चीए, देख खाद के आउसकते वाली फसलों के बाद कम खाद के आउसकते वाली फसलों को उगाना चीए, फलीदार फसलों के बाद एफलीदार फसलों को उगाना चीए, कर्शी सहसादनों का प्र बावित छेतरों में फ्रसल्चक्र में आचादित फ्रसलों का समाविस होना चाहिए फ्रसल्चक्र के एलाब किसी खेत के पर्ति का छेतरपल में से एक निश्चत समय में होने वाल उत्पाद में वर्दी होती है विविन फसलों का कार्या करने निश्चे तो जाने ते उनके आवश्क बीज का थाकर पतमानस सीन आदी का उंचीत समय की उनुसार पिरियोग किया जा सकता है फसल चकर में गैरी कम उतली वाली जड़ों के समिलित होने के काण बूमे क्यों पुर्गी सिता था निच्चे की सत्य से पोशक तत्तों का फसल चकर द्वारा उंची वह तेजी से आउस्वसुन होता है एक फसल चकर को अपनाने से मर्दा सरक्षन में कमियाती है क्योंकि फसल चकर में आच्छा ददन फसलों को समिलित किया जाता है कर्षकों को वर्ष बर कर्या करने का आउसर मिलता है अब हम बात करते हैं देशिक पास के लिए बीज का चुनाओ, बीज की किसम, या वरायटी, या बीज का उप्चार, बीज की मातरा, हमें अपने खेत में फशल की बिजाई करते समय ऐसे बीज का चुनाओ करते हैं, जो कि अपने छेतर और एरिया के इसाफ से ठीक हो, बीज का चुनाओ में पानी के हिसाब से ज्यादा उत्पादन देती हो हमें एक ऐसी कंपनी के बीज का चुनाओ करना था जो कंपनी सरकार के द्वारा रिजिस्ट्र हो जैसे राशी यूशी शक्ति वर्दक बीज करिद्य से में बीज का पक्का अवश्य लेना चीए जिसे की बीज के डूपलिकेट होने के चांज कम होते हैं और एक अच्छा ओरिजिनल बीज हमें अच्छा उत्पादन देता है अब हम बात करते हैं बीज के उपचार की हम बिमारी की रोकताम के इन्सेक्टिसाइड की दोईयों से उपचार करते हैं इन्सेक्टिसाइड दोईयों के उपचार का मतलब से इन्सेक्ट की बिमारीयों से रोकताम के लिए किया जाता है फिर हम राज जो भी हम कल्चर से उपचार करते हैं जो की पैदावार बढ़ाने में वर्दी मदद करत है अब हम बात करते हैं बीजगी मातरा हम देशी कबास की विजय के लिए एक अंकड में दो पैकट की विजय करते हैं वो संकर किस्मों की वराइटियों में हम यह दो पैकट की विजय करते हैं अगर हम देशी कबास की देशी वराइटियों करते हैं तो हम एक अंकड में है सभी संकर किस्मों का ही अप्योग करते हैं क्योंकि संकर किस्में ज्यादा उत्पादन देती है तियसे क्यार 24 धेशिक पास की उनत किस्में है । ध-107, ध-123, ध-324, ध-432 वा संकर किस्में AAH1, AAH32, वा क्यार 64 यह द्यसिक पास की उनत किसमे है जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है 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 अच डी 324 इस देशी कपास की किसम के पूद्धे लारंगे पत्ते का मद्यम और रंग लाल होता है इस किसम के फूल गुलाबी रंगे फूलों के अंदर गायरे लारंगे दबेयों प्राकन पिले रंगे होते है इसके पूद्धे में 324 मजबूत वानस्प्तिक सखाय होती है उसद पादावार नो से दस कुंडल परतियां कड़ है इसके रेस्चे के उसद लंबाई 15-16 मिलिमेटर और रूई का पतिसत ब्याड़ी से है यह किसम पकने में 115-188 देन लेती है इसलिए कपास ग्यों पसल स करके लिए उप्यक्त है इदी इस किसम की वाई या बिजाई 15 अप्रेल मा के पहले पकवाड़े में की जाए तो अधिक पैदावार के साथ साहर रेस्चे के गुणमत्ता में भी अच्छी सुधार होती है कि या फचल के बुवाई बिजाई अगर आप मसिन के साथ से खाद की बिजाई वह बीज के बुवाई एक साथ कर सकते हैं हमें बीज की बिजाई सुबह या साम के समय ही करने चीए बिजाए के समय में लाइन से लाइन के दूरी 3 फूट वह बीज से बीज की दूरी 1 फूट वह बीज की घरहाई 8 से 10 संटीमेटर रखने चीए बिजाए के समय बीज गिल्ली मिट्टी में ही डिलना चीए वह इसके पूरपां से 6 संटीमेटर जमीन की पर चड़ जानी चीए तकि बीजगा जर्मिनेशन अच्छी तरिक्पे से होस्किया, और बीजगा अंकुर्ण च्री तरिक्पे से होस्किया फसल की वह इसी चित था ऐसे चित चेत्रों में नहरी पानी से की जा सकती है वह ऐसे चित चेत्रों में वर्षा के अधार पर इसकी विजाई की जा सकती है खरपतवार की रोक्ताम के लिए हमें विजाई के तुरुंत बाद पैंडा में लिथियां 30% इसी का ही चिटकाव करना चीए 500 mm दुआई को डाइसर लेटर पानी में उसका गोल मना कर उसके उपर एक अंकड में उसका चिटकाव करना चीए इससे खरपतवार वाँ जर्मिनेशन नहीं होगा अब बात करते हैं कपास की कित्ते के लिए निराई गुडाई है हम सिचाई पहले निराई गुडाई उंकूर्ण के 20-25 दिन के बाद करने चीए यदि पसल में सिचाई की जूट पड़े तो अलकी सिचाई करने चीए इससे कीट वा रोगासर कम रहता है यह अच्छी पैदावार होती है वहीं अगर बारिस ज़्यादा हो जाए तो हमें सिचाई की आउसकता कम पड़ती है जल परबंदन, कपास की खेती में जल का परबंदन भी होना बहुत जूरूरी है क्योंकि अगर ज़्यादा वारिस हो जाए तो हमें जल निकास का परबंदन करना चीए यह आप पंप की साइटा से कर सकते हो कपास की खेती के लिए खा दें उरक पास की उन्हक किसम की अच्छा पैदावार के लिए परती अक्टेर नाइट्रोजन 80-120 kg फासपावर 44-60 kg पुतास 20-30 kg सलपर 25 kg देना चीए जब किसंकर वा बीटी किसं के लिए परती एक्टेर नाइट्रोजन 150 kg, फासपोर्स 75 kg, फुटास 40 kg, वेवं सलफर 25 kg प्रियापत होता है, सलफर की पूरी मातरा बुआईगेस में, तता नाइट्रोजन की 15-37 मातरा बुआईगेस में, बाक की मातरा तीन बराबर बागों में 30 60-90 दिन के लिए अब हम बात करते हैं, कपास की पसर में लगने वाले प्रमुक कीट, गुलाबी सुन्डी कपास की पसर के लिए कर कोई सबसे बड़ा दुस्मन कीट है, तो वह है गुलाबी सुन्डी, जो अपना पूरा जिवन उसके पोदे पर बिताती है, यह कपास के छ जाकर पूरी पसर को नश्ट कर देती है, इसका प्रकोप हर साल होता है, प्रबंदन, इसके नियंतरन के लिए कोरो मंडल के किट ना सकते फेंडाल, 50% इसी का सटकाव कर फेंडाल एक भू, आयामी किट ना सका है, यह किडे पर लंबे समय तक नियंतरन रखता है, इसके ला लेकिन इसका शरीर स्पएद मौं जैसे रखता है, यह पंदे की पत्तिओं पर चिस पा तर्ल पदार चोट कोडता है, यह वैं पत्तिओं यों पत्तिओं क रस्चुटता है, पर बंदन, कीट के लिए कोरो मंडल के फिनी ना सकाब प्रियों करें, फिनियों में दो अनोखी किट नासकों की जोड़ी है जो दो विविन का रहे से लूशिये काम कर सकते हैं इसके इलावे यह पईटवरानिक प्रभावसी यूगत है जिसमें क्यूडो का तुन तो और लंबे समय तक समाथ करने की समता होती है यह सपेद मक्य के सभी चरणों ज होता जो दिखने में मटमेले रोका होता है महू कीट पास की पत्यों को खुर्च कर उसका रश चूश लेता है इसके बाद पत्यों पर एक चिपच्पा पदा छोड़ता है प्रबंदन इसकी की रोकताम के लिए कुरोमंडल के फिन्यों किट नासका चिटकाओ करें अगर आ आप डोक्टर की साथ तैस्क के नुशार तेला कीट कड़े रंग आया किट पुद्धों की पत्यों को खुच कर इसका रश पी जाता है इसके लिए बजार में बहुत सी केट ना सकता हुए या उपलवद है आप तेला किट के लिए सप्राक करें हरा मच्छ या देखने में पांच बुजाये कर और पीले रंगा होता है इसके केट के आगे के पंको पर एक काला दबा पाया जाता है जो कपास की शिचू है वशक अवस्ता में पत्यों का रश चुचता है जिससे पत्या पीली पढ़कर सुखने लगती है परबंद इसके केट के परबंद के लिए प पिली भग इस परजाती के केट की मादा पंक वीन होती है वहीं इसका शरी स्पेट पाउडर से डखा होता है अलांकि इस केट के शरीर पर काले रंगे पंक होता है तो सखाओ तन्य फूल पूरी प्रणवर्थ तथा गेंटों का रश चू जाता है इसके बाद इस मिठा चि नंबर एक जिवान जुल्चा एम कुणिया दबा रोग नंबर दो मायरो थोशिस पत्ति दबा रोग नंबर तीन अल्टरनेट या पत्ति दबा रोग नंबर चार पोद अंगमारी रोग जुआन जुल्चा एम कुणिया दबा रोग या रोग पुद दे के वाई यू वागो को नुक्सा हम पुचाता है जान छोटे गोल दब्बे मन जाते है जो बाद पीले पढ़ जाते है या कपास की सह पत्तियों और गंटों को भी नुक्सान पूंचाता है इस रोग के कार गेंटा समय से पहले ही खुल जाता है जिस सेरे सा खराब हो जाता है इसके रोख थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना सका ही प्रियोग करें इस रोख के काण पतियों पर ललके और बाद में बड़े बुरी दब्बे बन जाते हैं इसके बाद पत्यां तोटकर निचे गिर जाती है इसके 25-30% उत्पादान में कमिया जाती है रोख थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना सका ही प्रियोग करें अल्टरनेट या पत्ति दबा रोग मुसम में तदिक नमी के काण पत्यों पर अलके पूरे रंग के दब्बे बन जाते हैं जिसके काण खर में पत्या तूटकर गिर जाती है ठंडे में मुसम में इस रोग उगरता दीक होती है इसके रोगताम के लिए नुश्य सिद्ध कि सभाइ सब्सान पुसान पुचाता है जिसके काण पूर्दा मुर्जात अता है रोग ठाम के लिए उन्हों सिद्ध कितना से कही प्रयोग करें अब हम बात करते हैं कपास में सप्रे कपास में 30 दिन के बाद या सप्रे अगर आप फंगस की दौरे के लिए रोग ठाम्ये ल तक्षे क्लोराइड का ही प्रियोब करिए, अगर आप के खेत में फल फूलों के संक्या को बढ़ाना चांते हो, तो प्लानोफिक्स कल्टार जैसे टोनिका प्रियोब करे। जो खेत में फूलों के संक्या में बहुत, भारी मातरा में जबदस्त वर्द्य करता है, जिसे फूलों की संक्या में वर्द्य होती है वह फूलों का जड़ना बंद हो जाता है इसे उत्पादन में भारी वर्द्य उत्ती है अब बात करते हैं उत्पादन की कपास की खित्थी से उत्पादन की चुनाई लगबग नुम्बर वै जिसंबर के पहले सब तक तक हो जाती है इसकी उत्पादन की बात कर लेक टंपान अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, स्चेयर, कमेंट